नमस्कार, कैसे हैं आप? हमारे साथ हैं रामकुमार कौशिक जी, वरिष्ठ पत्रकार। रामकुमार जी नमस्कार।
नमस्कार मनीष जी।
रामकुमार जी के साथ हम चर्चा करेंगे अभी जो बिहार में जातिगत सर्वे हुआ है, उसे जातिगत जनगणना कहा जा रहा है। सर्वे तो हुआ है ये बिहार में, लेकिन rahul gandhi जिस तरह से माहौल बना रहे हैं, लग रहा है कि ये बिहार की जनगणना नहीं, देश की हो गई है। इसके पीछे की राजनीति गजब की होने लगी। congress ने इस पर ऐसी राजनीति करनी शुरू कर दी, मानो लग रहा है राहुल राज, लालू प्रसाद यादव का एजेंडा rahul gandhi का हो। सर्वे बिहार में हुआ तो बवाल मच गया, आरोप यह लगने लगा कि यह घोटाला है, ये सर्वे हुआ ही नहीं, बड़े पैमाने पे लोग कह रहे हैं कि हमारे घर तो कोई आया ही नहीं। रेलवे स्टेशनों पर टेलीविज़न चैनल के पत्रकार पहुंच रहे हैं लोकल रेलवे स्टेशनों पे और लोगों से पूछ रहे हैं तो ज़्यादातर लोग कह रहे हैं कि हमारे यहाँ तो कोई आया ही नहीं। तो फिर ये सर्वे कैसा हुआ, और यदि ये सर्वे हुआ तो इस पे राजनीति कैसे हुई? बिहार में लालू और नीतीश जाति की राजनीति करने के लिए कुख्यात हैं, लेकिन उनकी राजनीति को लेकर के narendra modi कैसे लेखक उड़ गए इस जातिगत सर्वे को, इन तमाम चीज़ों पर हम रामकुमार कौशिक जी से करेंगे। राम जी, बिहार में जो राजनीति होती है, ऐसे जाति तो हर स्टेट में है, आप राजस्थान से हैं, आपके यहाँ भी उसी ढंग से है, लेकिन बिहार इस जाति के लिए, चूंकि मैं बिहार से हूँ और सिर्फ एक बिहारी के रूप में नहीं, आमतौर पे देश में लोग ये मानते हैं कि बिहार में जातिवाद थोड़ा ज़्यादा है, वहाँ की जाति की politics ज़्यादा है। इस जातिगत सर्वे को राहुल, लालू यादव अपनी जीत मान रहे थे, नीतीश कुमार ये क्रेडिट ले रहे थे कि हमने ये करवा दिया। अल्टीमेटली जिस तरह से Twitter हैंडल पे राहुल, लालू प्रसाद यादव आए और दिखाने लगे कि 2015 2011 से में लड़ाई लड़ रहे थे, ये लड़ाई अब आपको कहाँ जाती हुई दिख रही है? आपको क्या लग रहा है कि ये जो जिस तरह से हिंदुओं का एक तरह से अब वोटों का एकीकरण होना शुरू हुआ, जिस तरह से पहले कहा जाता तुष्टिकरण से मुस्लिम वोट को मोबिलाइज किया जा रहा था, एकाएक लगने लगा कि नहीं हिंदू वोट एकजुट हो रहा है, तो क्या narendra modi के खिलाफ ये तोड़ आपको लगता है कि ये पूरे देश भर में होगा जिस ढंग से मांग congress ने शुरू की है?
देखिए मनीष जी, ये लड़ाई कहाँ तक पहुँचेगी इसका तो आज हम अंदाज़ा लगाना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन हम ये कहना, ये कह सकते हैं कि लड़ाई एक्चुअली ये जाति के लिए है ही नहीं, ये लड़ाई सिर्फ वोट की लड़ाई है। तो वोट की लड़ाई के लिए जातियों का इस्तेमाल किया जा रहा है।
रही बात narendra modi के खिलाफ सारी पार्टियों की, सारी पॉलिटिकल पार्टी के जो जाति आधारित राजनीति करने वाली पॉलिटिकल पार्टी उनके कंसोलिडेशन की, तो वो भी एक तथ्य है। उस तथ्य को हम उस तथ्य को हम एक तरफ नहीं किया जा सकता। वो तथ्य भी हमें हमारे हमारा जो एक पूरा के पूरा ये जो ये जो विचार मंथन है इसका हिस्सा होना चाहिए। तो जो सबसे बड़ी बात है जो मुझे ऐसा लगता है कि जैसे कि आपको याद होगा कि जाति जाति को लेके संघर्ष शुरू से रहा है और जाति की राजनीति जब से लोकतांत्रिक व्यवस्था, जब से वोटों की व्यवस्था शुरू हुई है, तब से जाति को जा किसकी कितनी वोट, किसकी कितनी जाति, किसके कितना नंबर, किसकी कितनी संख्या, इसको लेके हमेशा से वाद विवाद होता रहा है। और हर जाति के नेता जो हैं वो जाति कुछ नहीं करती, जाति के जो तथाकथित नेता हैं वो अपनी जाति के संख्या बल के आधार पर सत्ता में साझेदारी की बात करते हैं। बात आज भी वही है। आपको याद होगा मनीष जी, जब कांशीराम जी अपने पूरे शबाब पर थे, जब बहुजन की राजनीति देश में लेकर आए थे, तो कांशीराम ने ये बोला था कि कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसको उतनी हिस्सेदारी, यानी कि जिसकी बहुजन है हम तो उन, और सबका ये कहना था कि हमारी संख्या जाता है सवर्ण राजनीति कर रहे हैं, या हमारी संख्या जाता है जब तब ओबीसी भी सवर्णों में आते तो ओबीसी ओबीसी नहीं थे, तो ओबीसी ओबीसी का सर विचार चल रहा था, जो मंडल का जो चिन्ह है, जो मंडल डब्बे में बनता था तो मंडल निकला नहीं था, तब कांशीराम बात करते थे और देश में लगभग बहुसंख्यक जो जातियां थी वो सामान्य वर्ग में आती थी, एस सी एस टी को छोड़कर, तब ना ओबीसी था ना ईबीसी था। तो धीरे धीरे करके मंडल आया, मंडल के मंडल के बाद देश की व्यवस्थाएं व्यवस्थाएं बदली, राजनीतिक व्यवस्था भी बदली और राज राजनीतिक पार्टी की व्यवस्था भी बदली, जाति आधारित पार्टियां भी आई। ये चलते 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 आज हम यहाँ आ गए हैं कि अब कांशीराम ने एक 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 नियत एक एक नियत के साथ कहा था। वो वो कांशीराम जो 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 शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब की जो जातियां हैं, जो अनुसूचित जातियां हैं, अनुसूचित जनजातियां, उनकी उनकी जो नियति थी कि वो वो हमेशा अत्याचार झेलते आए थे, उस उनकी नियति को बदलना चाहते थे, इसलिए उनकी नियत अलग थी, इसलिए उन्होंने ये बोला। लेकिन आज उसी उसी फॉर्मूले को इन जातिगत जो पार्टियां हैं, जो शुरू से ताकतवर लोग थे, उन्होंने अपनी संख्या, वो अब उस अनुसूचित जाति या जनजाति की बात नहीं करते, वो अपनी जाति की बात करते हैं और हमारी संख्या जाता है। वो कहते हैं कि जब हमारी संख्या जाता है तो वह सत्ता में हमें ज़्यादा हिस्सेदारी चाहिए। तो जैसे कि हम अपने इस शो का विषय भी यही लेके आए हैं मनीष जी, जैसे आपने अपने अपने शो में दर्शकों को बताया भी है कि यहाँ बात जिम्मेदारी की नहीं हो रही, हम बात कर रहे हैं जिम्मेदारी की। जैसे narendra modi ने भी दो दिन पहले कहा कि आ, कहा कि हिंदू समाज अगर सबसे ज़्यादा तो हिंदू लोग हैं, इक्यासी फीसदी हिंदू हैं, अगर बिहार की जातिगत सर्वे पर भी इक्यासी फ़ीसदी है तो क्या इक्यासी फ़ीसदी जो देश के हाँ लगभग बयासी फ़ीसदी तो क्या बयासी फ़ीसदी देश के रिसोर्सेज हैं, बयासी फ़ीसदी नौकरियाँ हैं, लोकसभा की सीटें हैं, विधानसभा की सीटें हैं, पंचायत की सीटें हैं, सब कुछ हिंदुओं को दे दें, बाकी जो माइनॉरिटी को ना दें।
बेरासी फ़ीसदी लगभग। हम्म, हम्म,
तो आई मीन अगर हम इस तरह से करने लगे तो किसी को कुछ नहीं मिलेगा। मतलब ऐसी स्थिति मनीषी नहीं लाई जा सकती। जगह पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने दो बार कहा कि देश के रिसोर्सेज पे सबसे पहला अधिकार मुस्लिमों का है। अगर जो अगर बिहार के नंबर पे जाए तो सत्तर फ़ीसदी से भी कम है।
हम्म,
और सत्रह फ़ीसदी में भी मनीष जी एक और बड़ा पेच है जिसका तोड़ अभी तक ये निकाल पा रहे हैं और उसी उसी में इनकी जो जातिगत राजनीति है ये नेस्तनाबूद भी हो जाएगी। क्योंकि जो सत्रह फ़ीसदी का खेल है उसमें से कितने उसमें से करीब करीब सत्तर फ़ीसदी ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो कि ओबीसी जो हिंदू की ओबीसी जाती हैं और ईबीसी जाती हैं उनमें वो कॉमन है। ओबीसी और ईबीसी ऐसी चीज़ें हैं जिसमें हिंदू मुस्लिम धर्म का फ़र्क नहीं है।
हम्म,
तो वो बहुत सारी जातियाँ हैं जो मुस्लिम धर्मावलंबी हैं, मुस्लिम धर्म को मानते हैं, लेकिन वो ईबीसी ओबीसी में आते हैं। तो उनका क्या निपटारा होगा? क्या उनको भी उसी सं, उसी बल बल के आधार पर, उनकी संख्या बल के आधार पर हिस्सेदारी मिलेगी क्या? इसका कोई जवाब नीतीश कुमार और उनके जो दोस्त हैं, उन्होंने जो जातीय जनगणना कराई है, उनके उनके पास कोई जवाब नहीं है। और मैं इसी अभी तो पिटारा और खुलने वाला है।
हम्म,
जो 2015 में सिद्धारमैया की सरकार के दौरान कर्नाटक में 170 करोड़ रुपए खर्च करके जातिगत जन जनगणना या सर्वे कराया गया था, वो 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 रिपोर्ट भी तैयार है।
तैयार।
अभी तो एक और डब्बा खुलना बाकी है। और अब देखिए फ़र्क देखिए, आप कह ये कह रहे हैं नियत और नियति और नियत की जो बात कर रहे हैं कर रहे हैं हम लोग, जो ज़िम्मेदारी की और हिस्सेदारी की बात कर रहे हैं, यही congress पार्टी है जो कल तक जो जो यही congress पार्टी है जो जिन्होंने जा, जाति सर्वे कराया कर्नाटक में और ये बिहार के जातिगत सर्वे में भी शामिल थी। उसी congress पार्टी के नेताओं के बयान आ रहे पिछले दो दिन से कि ये सर्वे घोटाला है, जो आपने शुरुआत congress के नेता ही कह रहे हैं जो घोटाला है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
congress के कुछ नेता कह रहे हैं भैया सवर्ण कम कैसे हो गए, हम पंद्रह फ़ीसदी कैसे रह गए।
हम्म हम्म
तो दूसरी तरफ़ कर्नाटक में वही congress पार्टी अब अपने अपने अब, अपने द्वारा कराए गए जनगणना जातिगत सर्वे को बाहर नहीं निकालना चाहती, वह नवंबर में देखेंगे। अभी रिपोर्ट पेश होगी फिर देखेंगे। सिद्धारमैया कह रहे हैं कि यह देखते हैं कि उसे पब्लिक करेंगे कि नहीं। क्यों? क्योंकि पता ये चल रहा है मनीष जी, खबर ये आ रही है कि जिस दिन वो कर्नाटक के आंकड़े बाहर आ गए तो ये जो जाति की संख्या का बल है जिसके आधार पर चुनाव जीते जा रहे हैं वहाँ पे, वो सब धाराशायी हो जाएगा। वो नैरेटिव ही गिर जाएगा कि ये नंबर वन जाती है, नंबर टू जाती है, वो कास्ट के इतने, लिंगायत्स के इतने, वीर शवा के इतने, और ये सारा नैरेटिव ध्वस्त होने वाला है। इसलिए वहाँ ये तैयारी चल रही है कि कैसे इन नंबर्स को डिस्क्लोज करने से रोका जाए।
रोका जाए। अब तक कई बार ऐसा हुआ लेकिन डिस्क्लोज नहीं किया गया। कई बार ऐसी जाति जनगणना तो हुई है लेकिन डिस्क्लोज उसे नहीं किया गया। ये संभव प्रैक्टिकली लगता है क्या कि जैसे लालू यादव कहते हैं कि अब हमारी पार्ट हमारी जाति चौदह परसेंट है तो हमें उतनी हिस्सेदारी होनी चाहिए। अब बिहार में एक आ, समाज है पूरे देश में जो कायस्थ समाज है, पढ़ा लिखा समाज माना जाता है और जागरूक समाज उसको माना जाता है, बड़ी संख्या में उसका पॉपुलेशन गिरा हुआ दिखाई दिया गया। ये जो एक बच्चे दो बच्चे वाला था, कायस्थों ने करीब आज से चालीस पचास साल पहले इसे अपना लिया था। जिस तरह से मुसलमानों की संख्या बिहार में भी इस आंकड़े में दिख रहा है कि बढ़ रहा है, एक तरह से मैसेज तो ये जाता है कि जनसंख्या कम करने का जो था इसमें तो एक तरह से प्रवोक किया जा रहा है। और ये सामान्य सी बात है कि जितनी अशिक्षा है सामान्यतः पॉपुलेशन उस समाज में ज़्यादा है। तो ये दिखा करके इस आधार पे क्या आपको लगता है देश में ये चीज़ें जिस जो नारा दिया जा रहा है, ये ये पॉलिटिकल पार्टियां, ये परिवारवादी पार्टियां विशेष रूप से, जो लालू यादव अपने आप को यादवों का नेता कहते हैं, उनके बारे में अब सवाल उठने लगा कि परिवार के बाहर उन्होंने किसके लिए क्या कुछ किया है। लेकिन ये राजनीति कम से कम congress की थी नहीं। जिस तरह से congress इसको हाईजैक पिछले दिनों से भी देखेंगे rahul gandhi के Twitter हैंडल पे आज भी उन्होंने कहा है कि वही भाषा जो काशीराम बोलते थे वो भाषा बोलना शुरू कर दिया है। congress की राजनीति में तो ओवैसी कास्ट का था भी नहीं, कहा जाता कि ब्राह्मण, दलित और मुसलमानों को टारगेट वो करते थे। एकाएक ये congress ये खेल क्या करे? आपको लग रहा है कि जो narendra modi कह रहे हैं आपके राजस्थान को लेकर के वो अभी गए थे राजस्थान में, तो उन्होंने वहां पर भी सीधे कहा कि ये गहलोत की सरकार हिंदू विरोधी है, देश का प्रधानमंत्री ऐसा कुछ बोल रहा है। वो छत्तीसगढ़ में सेम डे गए तो उन्होंने वहां कह दिया कि ये जो जनगणना है ये सब कराया जो जा रहा है congress, उन्होंने वो टारगेट लालू को नहीं कर रहे हैं, वो नीतीश को नहीं कर रहे, वो सीधे कह रहे हैं congress हिंदुओं को जाति में तोड़ना चाहती है। और दूसरी तरफ कह रहे हैं कि अल्पसंख्यक तुष्टिकरण वो कर रहे हैं, लेकिन वो कह रहे हैं कि बिरासी परसेंट तो हिंदू हो गया है, जो आप अभी बात कर रहे थे, तो फिर सब मुसलमानों को तो कुछ मिलना ही नहीं चाहिए। तो इस राजनीति को कहाँ congress चाह चोट मार रही है और कहाँ bjp है, ये दरअसल एक खेल चल क्या रहा है?
देखिए, rahul gandhi जैसा कि हम लगातार उनकी राजनीति को फॉलो करते आ रहे हैं, उनकी राजनीति की स्ट्रेटजी को फॉलो करते आ रहे हैं, वो अपनी ही पार्टी की जो लाइन है उससे दूर दूर होते जा रहे हैं। तो अगर राहुल rahul gandhi मोदी की बात ना सुने, किसी और की बात ना सुने, वो सिर्फ अपनी पार्टी के कल्चर को देख लें, अपनी पार्टी के इतिहास को देख लें, तो ही उनको ये सम, यानी अपनी पार्टी भी छोड़ें, वो अपने परिवार के इतिहास को देख लें, अपने नाना दादा, अपनी दादी, अपने अपने पिता, उनकी उनकी जो एक राजनीतिक विरासत थी उसको भी देख लें, उनको समझ में आ जाएगा वो कितनी बड़ी गलती कर रहे हैं। मनीष जी, 1931 में राजनीतिक जन, जन ये जातिगत जनगणना हुई, उसी के आज तक ऑथेंटिक आंकड़े हैं, उसके बाद कोई जातिगत जनगणना देश में नहीं हुई।
हुई।
उसके बाद ब्रिटिश government ने जो इंडिया हिंदुस्तान में उस समय ब्रिटिश सरकार थी, इकतालीस में उन्होंने फिर से जातिगत जन जनगणना की थी, लेकिन इकतालीस की जनगणना के आंकड़े कभी बाहर नहीं आए, क्योंकि वही congress पार्टी थी, वही congress पार्टी के नेता थे, वही वही स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़े नेता थे, जो जो प्राइमरीली congress के नेता थे, उन्होंने इसका पुरजोर विरोध किया। उन्होंने कहा कि अगर हमें जातिगत जनगणना के आंकड़े बाहर आए तो हमारे स्वतंत्रता का जो आंदोलन है, ये आंदोलन जो भारतीय लड़ रहे हैं वो जाति के आंदोलन में बदल जाएगा।
बदल जाए।
इसलिए इकतालीस के उन्नीस सौ इकतालीस की जो जनगणना ब्रिटिश सरकार ने कराई, वो जनगणना के आंकड़े कभी बाहर नहीं आए और congress के नेताओं के दबाव के कारण ही अंग्रेज अंग्रेज सरकार को वो आंकड़े दबाने पड़े। उसी congress पार्टी की विरासत को ढो रहे हैं rahul gandhi और ये कह रहे हैं कि साहब जाति गणना गण जातिगत गणना कराइए और सब जाति को बताइए तुम्हारे कितने नंबर हैं। इसका मतलब है कि जब अगले दस साल दस साल बाद फिर से जनगणना होगी तो जातियों में ये इस बात का कंपटीशन चलेगा कि किसकी संख्या कितनी बढ़ाई जाए। जो कभी हिंदू और मुसलमान के बीच का कंपटीशन था, हिंदुओं की संख्या कम हो रही है क्योंकि क्योंकि वो क्योंकि वो क्योंकि जनसंख्या नियंत्रण की जो सरकार की पॉलिसी है उसका वो फॉलो कर रहे हैं और मुसलमान फॉलो नहीं कर रहे हैं, इसलिए हिंदुओं की हिंदुओं की संख्या कम होती जा रही है।
बिल्कुल बिल्कुल। फॉलो कर रहे हैं।
और संघ ने बीच में कहा कि भाई दो बच्चे क्यों, दो से ज़्यादा बच्चे क्यों नहीं, इस तरह का भी बहस चल रही है।
क्यों? हम्म।
तो ये जो बहस है वो हर जाति की बहस हो जाएगी, धर्म की सीमा से बहस निकल जाएगी।
निकल जाए।
ये ये नहीं सब हमें जाति से कोई दिक्कत नहीं है, हर जाति का अपना स्वाभिमान है, हर जाति का अपना सम्मान है और हर व्यक्ति को अपनी जाति पर गर्व महसूस करने का पूरा हक है।
हम्म।
हम उससे हम उसमें नहीं जाना चाहते, लेकिन भैया जाति से बड़ी देश है, आप देश के प्रति जिम्मेदारी समझिए। जैसे मैथिली गुप्त ने भी कहा है कि जिसको ना निज गौरव तथा तथा निज देश का अभिमान है वह नर नहीं नर पशु रा नरा और मृतक समान।
तक समान।
तो ये तो पशु और मृतकों जैसी हरकतें कर रहे हैं, देश की बात ही नहीं कर रहे। ये सब जो अब सनातन धर्म में जो मैं सनातन धर्म को लाना चाहता हूँ मनीष जी, इस पूरे पूरे हमारे डिस्कशन में सनातन धर्म धर्मावलंबियों को तोड़ने की साजिश है सबसे बड़ी। सनातन धर्म, अब हम जाति की बात करें अपनी की, हम जाति के आधार पर वोट दें, हम जो कि देश में पड़ता भी है, लेकिन अब क्या हुआ, सनातन धर्मावलंबी एक हो रहे हैं। सनातन धर्म को वापस से, सनातन धर्म में जो क्षय किया गया हर कितनी इस तमाम शताब्दियों के दौरान उस क्षय को जो नुकसान किया गया उस नुकसान की भरपाई करने की कोशिश की जा रही है, उसमें जागरूकता आ रही है सनातन धर्मावलंबियों में, उसको उससे ये लोग डर गए हैं और उसको तोड़ने की कोशिश की जा रही है। सनातन धर्मावलंबियों का एका ना हो जाए उसके खिलाफ ये साजिश की जा रही है। तो अब जो आरक्षण की बात है, आरक्षण का नुकसान अगर अब दूसरी चीज़ आरक्षण की आ जाती है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि पचास फीसदी आरक्षण आप दे नहीं सकते। अब ये बहस इस बात में है कि पचास फीसदी से ज़्यादा आरक्षण की, यानी कि आप नब्बे फीसदी आरक्षण कर दीजिए। तो भैया नब्बे फीसदी आरक्षण कर देंगे, सर सब कुछ ही आरक्षित कर देंगे आप। तो जो लोग अपनी मेहनत से अपने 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 टैलेंट के बल पे आगे आना चाहते हैं, या जो देश की जो जनसंख्या की नीति है उसका पालन करते हैं, देश की जो विकास की नीति है, विकास विकास के पथ पर देश आगे जा रहा है, उस तरफ वो काम करना चाहते हैं, उन लोगों का क्या, उन लोगों का क्या दोष है? जो देश के आर्थिक विकास में, देश के सामाजिक विकास में, जो सनातन धर्म की धर्म को वापस से उसकी उसकी वो उसका वो स्थान दिलाने के लिए लड़ रहे हैं, उनका क्या? तो आई मीन एक आपने बीच में कांशीराम की बात मैंने की, कांशी, देखो मैं कांशीराम को लेकर मनीष जी मेरा आ, मत थोड़ा भिन्न है। कांशीराम का एक आंदोलन था, वो वो सदियों से चले चले आ रही आ रही छुआछूत के खिलाफ था, वो सदियों से आ रहे आ रहे अत्याचार के खिलाफ था, और उन्होंने उनके आंदोलन का एक उद्देश्य था।
हम्म।
उनके आंदोलन में जाति नहीं थी, उनके आंदोलन में एक वर्ग था, एक वर्ग था।
वर्ग था।
तो उस वर्ग की वो वो कर रहे थे और उन्होंने उसका अधिकार मांगा था, जिसका अधिकार ऑलरेडी दिया जा चुका था, लेकिन उनके अधिकार में, उनके उस आंदोलन में ये जैन व सनातन धर्म के की को तोड़ने की आ, सा, सा, साजिश नहीं थी। एक और मनीषी अगला आप आ, मुद्दा उठाएं उससे पहले मैं चाहता हूँ कि आज से करीब करीब दो साल पहले, या मैं कहूँ 2019 के चुनाव के कुछ समय बाद ही, करीब तीन साल तीन वर्ष पूर्व, मुझे ठीक से डेट तो याद नहीं है, देश के एक जाने माने संपादक पत्रकार हैं शेखर गुप्ता, जो प्रिंट नाम की एक संस्था भी चलाते हैं, तो उन्होंने एक लेख लिखा जिसमें उन्होंने सारी राजनीतिक पार्टियों को सलाह दी कि कैसे उनको जातियों में टूट जाना चाहिए, कैसे अगर मोदी को हराना है, अगर bjp को हराना है तो उन्हें कैसे जाति की राजनीति करनी चाहिए। उनको ये जो जब तक ये जो कास्टलेस वोटिंग है कि ये आ, ये का, कास्ट के मतलब जब अगर bjp के मोदी को वोट करना है तो आदमी सिर्फ वो सिर्फ मोदी को देखता है या उनकी नीतियों को देखता है और वो आ, उन जाति नहीं देखता, वो जा, वो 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 तमाम मतलब सारी चारों वर्ण के जो जातियां हैं वो चारों वर्ण की जातियां एक जगह वोट कर देती हैं।
जाति नहीं देखा।
उन्होंने कहा अगर इसको तोड़ना
बिल्कुल बिल्कुल, शेखर गुप्ता की पूरी पत्रकारिता इसी ढंग की रही है। उन्होंने कई बार जैसे लालू यादव को सजा हुई तो उन्होंने ये कह दिया कि पिछड़ा हुआ है, इसीलिए इसीलिए भी लालू यादव का हम प्रधानमंत्री के उस उस भाषण के उस हिस्से को जरा सुन लेते हैं राम जी।
मैं अपने अनुभव से कहता हूं दोस्तों, चल पड़िए ईमानदारी के लिए, चल पड़िए आपको जो ड्यूटी मिली है उसको ईमानदारी से निभाने के लिए। आप देखिए ईश्वर आपके साथ चलेगा, जनता जनार्दन आपके साथ चलेगी। कुछ लोग चिल्लाते रहेंगे क्योंकि उनका निजी स्वार्थ होता है, उनके स्वयं के पैर गंदगी में पड़े हुए होते हैं। और इसलिए मैं बार बार कहता हूं, देश के लिए, ईमानदारी के लिए काम करते समय कुछ भी अगर इस प्रकार के विवाद खड़े होते हैं, अगर हम ईमानदारी के रास्ते पर चले हैं, प्रामाणिकता से काम कर रहे हैं, डिफेंसिव होने की कोई जरूरत नहीं दोस्तों।
प्रधानमंत्री ने जो कहा वो साफ इन तमाम लोग जिसका जिसकी ओर इशारा कर रहे थे कि एक पत्रकार है शेखर गुप्ता, इंडियन एक्सप्रेस के संपादक थे और जब संपादक थे तो मनमोहन सिंह सरकार, सोनिया गांधी के लिए उन्होंने एक फर्जी खबर चलवा दी थी कि किस तरह से राष्ट्रपति भवन पर, संसद भवन पर इंडियन आर्मी जो है वो कब्जा करने जा रही है, जबकि भारत के संविधान के मुताबिक ये संभव ही नहीं था। ये जो प्रधानमंत्री अभी बोल रहे थे, प्रधानमंत्री दरअसल उन तमाम चीजों को काट रहे हैं जो एक षड्यंत्र हो रहा है कि यदि मोदी से लड़ नहीं सकते हो तो हिंदुओं को जातियों में बांट दो, जातियों में तोड़ दो। इसीलिए हमने समझने की कोशिश, लेकिन दूसरी तरफ जो लाल, जो rahul gandhi कहते हैं, जरा rahul gandhi के भी उस, उस, उस भाषण को सुन, सुन लीजिए कि राहुल कह रहे हैं कि अब जरूरी ये है कि ओबीसी को उसका अधिकार मिले।
मैं, मैंने अप-, मैंने ये सवाल पूछा कि ये जो 70 सेक्रेटरी हैं, सॉरी 90 सेक्रेटरी हैं, ये जो हिंदुस्तान की सरकार को चलाते हैं, जो बजट को चलाते हैं, इनमें से ओबीसी कितने हैं? narendra modi जी प्रधानमंत्री हैं, ओबीसी के लिए काम करते हैं। मैंने यह सवाल पूछा, मैं आपको जवाब देना चाहता हूं। हिंदुस्तान के सेक्रेटरीज 90 में से सिर्फ 3 ओबीसी से हैं। और सुनिए, और सुनिए, और सुनिए, नहीं घबराइए मत, डरो मत। और सुनिए, ये जो, ये जो सेक्रेटरीज हैं जो ओबीसी कम्युनिटी से हैं, ये हिंदुस्तान के सिर्फ 5% बजट को कंट्रोल करते हैं। मतलब अगर हिंदुस्तान का बजट 44 लाख करोड़ का है तो ये 2.47 लाख करोड़ मतलब 5% कंट्रोल करते हैं। और सुनिए, और सुनिए, मैं कर रहा हूं, मैं वहीं आ रहा हूं।
मतलब ये जो है, ये जो है, ये
आप क्या ओबीसी की बात नहीं सुनना चाहते? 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 आप ओबीसी के खिलाफ हैं, आप ओबीसी के खिलाफ हैं, ओबीसी के खिलाफ हैं आप। ओबीसी के अधिकार के बारे में नहीं सुनना चाहते, ओबीसी के बारे में नहीं सुनना चाहते, ओबीसी के प्रति न्याय नहीं चाहते, ओबीसी के प्रति न्याय नहीं होना चाहिए।
नो प्लीज, एक मिनट, एक मिनट,
ये, ये, see they are not showing it, ये, ये जो है, हाँ
मैं माननीय सदस्य से आग्रह करूँगा, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट रुकिए, एक मिनट रुकिए। माननीय सदस्य से मैं आग्रह करूँगा, एक तो ये महिला आरक्षण बिल है और दूसरा सभी माननीय सदस्य समान है। डरो मतो, डरो मतो, ये शब्द इस पार्लियामेंट में नहीं बोलना चाहिए।
सर, ये जो डिस्कशन है, sir, speaker sir, this discussion, this speaker sir, this speaker sir, this discussion is about the transfer of power to the people of India.
please
The women being one group of the people of India and the OBC community being another group of the people of India. And I am elaborating that the OBCs, who number a huge percentage, have 3% of the 90 secretaries of this country and control and define 5% of India's budget. This is an insult and a shame to the OBC community. ये ओबीसी कम्युनिटी का अपमान है। तो सवाल उठता है कि इस देश में कितने ओबीसी हैं, कितने दलित हैं, कितने आदिवासी हैं, और उस सवाल का जवाब सिर्फ कास्ट सेंसस से मिल सकता है। तो मेरा सरकार को एक सुझाव है, सबसे पहले ये जो महिला का बिल है इसको आप पास कीजिए, आज पास कीजिए, ये जो आपके लागू कीजिए, और ये जो डिलिमिटेशन है जो आपने बोला है, और ये जो सेंसस है इसकी कोई जरूरत नहीं है, 33% आप महिलाओं को सीधा दे दीजिए। और दूसरी बात, दूसरी बात, इसको बदलिए, इसको आप बदलिए,
क्या कैमरा नहीं है सर? कैमरा नहीं है, आपको ही दिखाएँगे सर, पूरा भाषण में आपको ही दिखाएँगे।
ये, ये, ये आप, ये, ये आप बदलिए।
कैमरा, कैमरा
ये, ये जो लिस्ट है ये ओबीसी समाज का अपमान है। 90 लोग हिंदुस्तान के सेक्रेटरी हैं, उनमें से 3 लोग ओबीसी समाज के हैं, 5% बजट को कंट्रोल करते हैं।
तो जल्दी से जल्दी जल्दी से जल्दी आप कास्ट सेंसस कीजिए। जल्दी से जल्दी जो हमने कास्ट सेंसस किया था उसका डेटा आप रिलीज कीजिए, और अगर आप नहीं करेंगे तो हम कर डालेंगे। Thank you.
rahul gandhi के इस बयान से ऐसा लगता है कि इससे पहले उनके परिवार वालों ने कभी शासन नहीं किया, तो इस सत्तर बहत्तर सालों में कितना अधिकार मिला। और सवाल यह है कि कई बार तो राम जी ये भी होता है कि rahul gandhi से लोग पूछते हैं कि आखिर तुम्हारी जाति कौन है, जिसका ना माँ हिंदू ना पिता हिंदू, तो फिर आपकी जाति कैसे, आप, आप एक ब्राह्मण कैसे हो गए, दत्तात्रेय गोत्र कैसे हो गए? तो क्या आपको नहीं लगता कि rahul gandhi, ये कई लोग ये आरोप जो लगता है एक वर्ग की तरफ से कि एक, एक षड्यंत्र के तहत सोनिया गांधी भारत में जाति युद्ध करा देना चाहती है, क्योंकि एकाएक अब सब कुछ हताशा में हिंदुओं को जाति में बांट दो, ये पूरा सेंसेक्स ऐसा लग रहा है कि उसी उद्देश्य से किया गया है।
इसमें तो नीचे कोई शक नहीं है, ये पूरे जो सनातन धर्म धर्मावलंबी हैं उनके ताकत को तोड़ने की तरफ ये हो रहा है। और ये तोड़ को तोड़ने की साजिश कौन रच रहा है या तोड़ने का काम कौन कर रहा है? सनातन धर्म धर्मावलंबी ये कर रहे हैं, जिनके पुरखे सनातन धर्म धर्म को मानते हैं और और वही लोग ये साजिश कर रहे हैं। किसके कहने पे कर रहे हैं ये तो वही बता सकते हैं, उस पर मैं बहुत आ, न, नहीं जाना चाहता। लेकिन वो जो कर रहे हैं इस देश का नुकसान कर रहे हैं, इस देश के प्रति अपनी जिम्मेदारी, वापस फिर जिम्मेदारी हिस्सेदारी पे आता हूँ, वो सत्ता में हिस्सेदारी के लिए देश के प्रति अपनी जिम्मेदारी को गौण किए जा रहे हैं। देश के प्रति जिम्मेदारी निभाना निभानी ना पड़ जाए उनको, देश उनसे कि जवाब ना मांग ले, देश की जनता उनसे ये ना बोलते भाई साहब आप, आपने क्या किया, आपने अपने अलावा अपने परिवार के अलावा क्या किया, अपनी जाति के लिए आपने क्या किया।
क्या किया? बिल्कुल बिल्कुल।
तो क्योंकि जाति के लोग ही उनसे पूछ रहे हैं आपने क्या किया, इसलिए वो सत्ता में अपनी और अपने परिवार की हिस्सेदारी बढ़ाने के लिए अपनी जाति के संख्या बल को लोगों के सामने रखकर और इस डेमोक्रेसी में, लोकतंत्र में लोकतंत्र को ठगना चाहते हैं। ये पूरा के पूरा खेल मनीष जी जो मुझे समझ में आता है आ, ये है, ये जैन बौद्ध सिख जो कि सनातन धर्म का एक हिस्सा है, जो हिंद जो हिंदू परंपरा है, सनातन परंपरा है, उसका एक हिस्सा है, ये उनको भी हमसे तोड़ना चाहते हैं, उनका हक खाना चाहते हैं। उनका हक इसलिए खाना चाहते हैं, जैसे ही ओबीसी और ईबीसी ईबीसी का आरक्षण बढ़ेगा, वैसे ही सत्तर फीसदी जो मुस्लिम माइनॉरिटी है उसका भी आरक्षण का कोटा बढ़ेगा और नुकसान किसको होगा? सनातन धर्म धर्मावलंबियों, जिनमें जैन को भी होगा, बौद्ध को भी होगा, जो सनातन परंपरा के लोग हैं, धर्मावलंबी नहीं होगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
मैं थोड़ा सा करेक्शन करना चाहता हूँ, सनातन परंपरा के जो वाहक हैं, सनातन परंपरा को मानने वाले परिवार के जो लोग, के जो पंथ हैं या धर्म है, उनके लोगों को ये बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है ये लोग जो कर रहे हैं। तो मुझे इनकी नीयत पर शक है मनीष जी।
बिल्कुल, और इसीलिए कहते हैं ना कि prime minister मोदी जो politics को, चूंकि वो 24 घंटे politics करते हैं, ये सेंसेक्स आने से पहले उन्होंने 17 तारीख को विश्वकर्मा दिवस के अवसर पे जो काम किया, आपको याद होगा कि सनातनी आप यहाँ यदि जाएंगे तो हिंदू हजाम आपको नहीं मिलेगा, आमतौर पे नाई जो है वो नहीं मिलेगा। जो आप कारपेंटर यदि आप ढूंढेंगे तो हिंदू कारपेंटर आपको सामान्यतः नहीं मिलेगा। प्रधानमंत्री मोदी जो इसको तोड़ के लिए, क्योंकि जो rahul gandhi और पूरी congress जो सनातनियों को तोड़ना चाह रही है, क्या आपको लग रहा है विश्वकर्मा परियोजना जो है, क्योंकि हमारा जो जाति व्यवस्था है वो कर्म के आधार पे था, ये सब कोई जानता है, और ब्राह्मणों की बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी इस इस कई लोग तो अब अब मैं तो देख रहा हूं कि दलित विश्लेषक कह रहे हैं कि ब्राह्मणों ने इतनी बड़ी जिम्मेदारी निभाई सामाजिक संरचना के लिए कि एक एक गांव में हर चीज उपलब्ध हो, गांव के अंदर सोनार है, लोहार है, बढ़ई है, मतलब चर्मकार है, सब पूरी व्यवस्था गांव के अंदर है। एक तरह से लग रहा है पूरा उद्योग तंत्र चल रहा है, सब कुछ गांव में, गांव के अंदर चल रहा है। वो जो पूरा बिखर रहा था, आपको लगता है कि सेंसेक्स से पहले ये विश्वकर्मा परियोजना से मोदी ने उन सबको तोड़ा है? पहले
देखिए, मोदी जो मास्टर स्ट्रोक लगाने वाले माने जाते हैं, तो उस और इसी मास्टर स्ट्रोक के लगाने के चक्की राजनीति की करते ही वो दूसरे सत्ता में आए और लोग ये भी प्रेडिक्शन कर रहे हैं कि वो तीसरी बार सत्ता में आएंगे। तो उन ये तो अंदाज़ा था ही, क्योंकि लगातार पिछले दो साल से ये संघर्ष चल रहा था कि जातिगत गणना कराई जाए, उसके आंकड़े लाए जाएं, कोर्ट में भी केस चल रहा था। तो जो विश्वकर्मा जो योजना भारत सरकार ने और narendra modi ने जो घोषित की है और जो लेके आए हैं, मनीष जी, ये जातिगत जनगणना कराने वाली जो पारिवारिक और जातिगत नेता हैं, उनके उनके हितों पर तो चोट की ही है, उठाना तो हो गया एक तरह से, उठाना तो हो ही गया है।
कुठाराघात हो गया है,
लेकिन जो एक जो सबसे बड़ी बात है मनीष जी, हम जब अगर हम विकास जो डेवलपमेंट थ्योरी के हिसाब से बात करें तो जो गांव की जो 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 हमारी जो ग्रामीण आधारित जो इकोनॉमी है, उस इकोनॉमी को बहुत बड़ा बल मिलने वाला है।
बहुत बड़ा बल
यहाँ पे यहाँ पे ये जो जाति आधारित की बजाय कर्म आधारित जातीय व्यवस्था को वापस पुनर्स्थापित करने में बड़ी बड़ी मदद मिलने वाली है।
स्थापित करना। और इस सरकारी नौकरी को लेकर के जो पूरी व्यवस्था है, हर किसी को अपने गांव में, अपने इलाके में हर जगह काम मिले। और delhi में जो उन्होंने की वो जो पूरी व्यवस्था है, कहते हैं ना कि आप ऐस जो द्वारका में जो सेंटर खोला है पूरी दुनिया में, कि आप यदि कुछ बेहतर कर रहे हैं तो आपको वहाँ पर स्टॉल मिलेगा, आप उसकी प्रदर्शनी लगा सकते हैं। मतलब जो हाथ से किया हुआ काम है उसके प्रयोजन से बेसिकली उन जातियों को उनके काम से सम्मान दिलाने, कर्म से, कर्म से।
कर्म से, कर्म के कर, जो आपने कहा कर्म, अब जाति का आधारित जन्म नहीं, अब वापस से या शायद योजना में ऐसी आशा करनी चाहिए मनीष जी, इस योजना से जन्म की बजाय कर्म के आधार पर आपकी जातिगत व्यवस्था को पुनर्स्थापित करने में मदद मिल सकती है।
तो ये हम समझने की कोशिश कर रहे थे, अलग अलग एंगल से आंकड़ों का खेल तो खूब चल रहा था कि इस सेंसस के पीछे का षड्यंत्र क्या है, और यदि वो षड्यंत्र है तो उस षड्यंत्र की हवा प्रधानमंत्री मोदी ने राष्ट्रहित में कैसे निकाली है। ये विश्लेषण आपको कैसा लगा? यदि इसके कंटेंट पसंद आए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद राम जी,
नमस्कार मनीष जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपके दर्शकों को भी बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने वो उन्होंने इस वीडियो के माध्यम से आपने और उन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं आपके शो पे आ सकूं।
बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।